हेलो दोस्तों आपका स्वागत एक नए वीडियो में आज की इस वीडियो में आपको बताने आ रहा हूं Redmi A3X 5G में किस तर से 8G Lighting के सेटिंग कर सकते हैं नमस्कार दोस्तों मैं हूँ रोज जैस्वाल आप देख रहो Technical RGM आज की वीडियो में आपको बताने हो ला हूँ दोस्तो इडगे लाइट के बारे में जो आपके बेक्ग्राउंड में चारो तरफ से लाइट जलता है तो इसके लिए दोस्तो आपको यह अप्लिकेशन डाउलोड करना होगा प्ले स्टोर से जिसका नाम है इडगे लाइटिं तो चले इसको ओपन होने देते हैं ओपन होनेक बाद इस पर एड़ आया तो इसको एड़ को आपको कट कर देना है इस तरह से आपको एलाउ करना होगा आगे जानेक बाद और चार ओप्शन इसमें दिया है सबसे पहले आपको बेक्ग्राउंड वाला लाइट आपको मिल यहां पर आपको जाये गा इसमें से जो भी लाइट आपको सेट करना है पहला वाला मैंने ओके किया अपलाई वाला पहला पर आपको करना हो अप्लाई करनें के बाद यहां पे-दो अप्शन आयगा इस तरह से दिखना शुरू हो जाएगा आपको होम स्क्रίνव में लॉख आपको दोनों पर परमिशन दे देना है और दोनों पर सेट कर लेना है अपलाई करके और अपलाई करके सेट करने के बाद पहला और दूसरा पर भी मैंने सेट कर लिया और सेट करने के बाद स्क्रीन पर आपको इस तरह का लाइट जो फिलाल दिख रहा है देखिए मेरे स्क् आप्लिकेसन 500 फिलाल इसमें और फोया बहुत सारे ऊपिन वेशा लेटेशन में चलते हैं और वहां से दिखाते हैं अप्लिकेसन को ओपेन करते हैं चले यह चले औह LG Sec कर लिया हूं जो पृष्ष्रा आता है इस न परिएक डिया हूं पारणे बीच्रेंव आपे set का option आ रहा है तो चलिए इस पर click करते हैं और set करने का दो option आता है home screen और lock screen दोनों पर आपको क्या करना है set कर लेना है पहले पहले पर दूसरे पर दोनों option पर click करके set कर लेना है फिर आपको अपने mobile के screen पर इस तरह की बन कर सकते हैं अगर आपको नहीं पफंद है तो फिलाल इसमें जितना option आ रहा है वो सारा option आप अपने mobile पे set कर सकते हो set करके और चलिए अभी wallpaper में आगे दूसरा option wallpaper का दिया है live wallpaper यानि कि हर second में वो change होता रहेगा उसका color अलग-अलग design का दिखेगा और color हर second आपकी mobile में change होता रहेगा जो भी wallpaper आप set करोगे चलिए एक wallpaper को select करता हूँ पहला वाल पेपर है तो इसको अपने mobile में select करके इसको set करता हूँ चलिए आ जाते हैं पहले वाले पे और उसको click करते हैं पहले वाले option पे हमने click कर दिया lock screen and home screen दो option आता है आपको दोनों पे set कर लेना है मैं दोनों पे set कर रहा हूँ कि screen lock हो तो भी दिखाई दे और screen चालू हो तो भी दिखाई दे तो दोनों पे में यह वाला wallpaper जो live wallpaper हर second में change होता है यहाँ पे add आया तो add को cut कर देना है फिलाल मैं add को cut कर दे रहा हूँ cut करने के बाद आपको दिखाता हूँ मेरे screen पे इसको set करके फिलाल home screen and lock screen दोनों पे मैं इसको set कर दिया हूँ set होने के बाद आपको दिखाता हूँ देखिए मेरे screen पे set हो गया है और हर second change हो रहा है अप्लिकेशन ने डाउनलोड कर लिजे और फिर आप अपने मोबाइल में इसको सेट करके इसका फाइदा उटा सकते हैं दोस्तों यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए वीडियो अच्छा लगा तो लाइक किजे चैनल को सब्सक्राइब किजे और सेट किजे दोस्तों मिलते हैं आपको ने